या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। शक्ति की उपासना का पर्व नवरात्र प्रतिपदा से नवमी तक निश्चित नौ तिथि, नौ नक्षत्र, नौ शक्तियों की नवधा भक्ति के साथ सनातन काल से मनाया जा रहा है। सर्वप्रथम श्री रामचंद्र जी ने इस शारदीय नवरात्र पूजा का प्रारंभ समुद्र तट पर किया था और उसके बाद दसवें दिन लंका विजय के लिए प्रस्थान किया और विजय प्राप्त की। तभी से असत्य अधर्म पर सत्य धर्म की जीत का पर्व दशहरा मनाया जाने लगा। आदि शक्ति के हर रूप की नवरात्र के नौ दिनों में क्रमशः अलग-अलग पूजा की जाती है। नवरात्र उत्सव देवी अम्बा का प्रतिनिधित्व है। वसंत की शुरुआत और शरद ऋतु की शुरुआत जलवायु और सूरज के प्रभावों का महत्वपूर्ण संगम माना जाता है। इन दो समय माँ दुर्गा की पूजा के लिए पवित्र अवसर माने जाते हैं। त्योहार की तिथियां चंद्र कैलेंडर के अनुसार निर्धारित होती हैं। देवी माँ की तीसरी शक्ति का नाम है Chandraghanta. नवरात्रि उपासना में तीसरे दिन की पूजा का अत्यधिक महत्व है। इस दिन साधक का मन मणिपुर चक्र में प्रविष्ट होता है। देवी Chandraghanta की कृपा से साधक को अलौकिक वस्तुओं के दर्शन होते हैं, दिव्य सुगंधियों का अनुभव होता है और कई तरह की ध्वनियां सुनाई देने लगती हैं, जिससे मन विकारों से मुक्त होकर परम शांति का अनुभव करता है। देवी माँ की तीसरी शक्ति Chandraghanta, जो परम शांतिदायक है, कल्याणकारी है और इसीलिए हमें निरंतर देवी माँ के इस पवित्र विग्रह को ध्यान में रखकर साधना करनी चाहिए। उनका ध्यान हमारे इहलोक और परलोक दोनों के लिए कल्याणकारी है। माँ Chandraghanta के मस्तक पर घंटे के आकार का आधा चंद्र है, इसीलिए देवी को Chandraghanta कहा गया। इनके शरीर का रंग सोने के समान अत्यधिक चमकीला है। देवी माँ के दस हाथ हैं। वे खड्ग और अन्य अस्त्र शस्त्र से विभूषित हैं। सिंह पर सवार देवी माँ Chandraghanta की मुद्रा युद्ध के लिए उद्यत रहने की है। इसके घंटे सी भयानक ध्वनि अत्याचारी दानव, दैत्य, राक्षस, इन सभी दुष्प्रवृत्तियों के लिए अत्यंत भयंकर है और इस ध्वनि को सुनकर वो कंपित होते हैं। प्रेत बाधा आदि से मुक्ति प्रदान करने वाली है देवी माँ Chandraghanta. देवी माँ की आराधना से साधक में वीरता और निर्भयता के साथ सौम्यता और विनम्रता का भी विकास होता है।
इसीलिए हमें मन, वचन और कर्म के साथ काया को विहित विधि विधान से परिशुद्ध और पवित्र होकर माँ Chandraghanta की शरणागत होकर उनकी उपासना और आराधना करनी चाहिए। माँ Chandraghanta की कृपा से साधक के समस्त पाप और बाधाएं विनिष्ट हो जाती हैं। माँ की आराधना सदा फलदायी है, तुरंत भक्तों को फल प्राप्त होता है। माँ भक्तों के कष्ट का निवारण शीघ्र ही कर देती हैं। इनका उपासक सिंह की तरह पराक्रमी और निर्भय हो जाता है। माँ का यह स्वरूप अत्यंत सौम्यता और शांति से परिपूर्ण है। माँ Chandraghanta की आराधना से वीरता, निर्भयता के साथ साथ विनम्रता का भी विकास होता है, सौम्यता का भी विकास होता है और मुख, नेत्र आदि संपूर्ण काया में कांति गुण की वृद्धि होती है। स्वर में दिव्य अलौकिक माधुर्य का समावेश होता है। माँ Chandraghanta के भक्त उपासक जहाँ भी जाते हैं, लोग उन्हें देखकर शांति और सुख का अनुभव करते हैं। माँ के आराधक का ऐसा व्यक्तित्व विकसित होता है जो अपने संपर्क में आने वाले हर व्यक्ति को प्रभावित करता है। इसीलिए मन, वचन और कर्म से हमें देवी माँ के स्वरूप की आराधना करनी चाहिए, पूजा करनी चाहिए, अर्चना करनी चाहिए, ध्यान और स्मरण करना चाहिए। या देवी सर्वभूतेषु माँ Chandraghanta रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। हे माँ, सर्वत्र विराजमान और Chandraghanta के रूप में प्रसिद्ध अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है। मैं आपको बारंबार नमन करता हूँ। हे माँ, मुझे सब पापों से मुक्ति प्रदान करें। अगली कड़ी में हम बात करेंगे देवी माँ के चौथे स्वरूप कूष्मांडा देवी की। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। देवी माँ की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।